Headlines presented by
Patanjali Chyawanprash बेशकीमती जड़ी बूटियों से बना विश्व का सर्वश्रेष्ठ च्यवनप्राश।
भारत मंडपम में पीएम मोदी ने की परीक्षा पे चर्चा, स्टूडेंट से किया संवाद। परीक्षा के तनाव से निपटने के दिए टिप्स, अभिभावकों को भी दिया बड़ा संदेश। पिछले 10 सालों में बदल गई है तालीमी शोबे की सूरत हाल। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा का बयान, नई तालीमी पॉलिसी और दस्तयाब टेक्नोलॉजी कर सकती है बेहतरीन इंसानी वसाइल पैदा। निजी स्कूलों में तालीम होनी चाहिए काबिल रसाई और सस्ती। बिहार में नीतीश कुमार के पाला बदलने पर नेशनल कॉन्फ्रेंस एमपी हसनैन मसूदी ने कांग्रेस को बताया अहंकारी। जवाब में कांग्रेस ने कहा, मसूदी को नहीं देना चाहिए गैर जिम्मेदाराना बयान, अभी राजनीति में है नए। साध्वी रितांबरा ने की कांग्रेस और कुछ दीगर सियासी जमातों पर तनकीद, प्राण प्रतिष्ठा तकरीब से दूर रहने पर तनकीद। कहा, बाकी तमाम मंदिरों के बारे में मौजूद हैं काफी सबूत, कृष्ण जन्मभूमि मंदिर जल्द ही हकीकत बन जाने की जताई उम्मीद। और जम्मू कश्मीर के हालात में मजमूई तौर पर आई है काफी बेहतरी। फौजी सरबराह जनरल मनोज पांडे के बयान, कहा राजौरी और पुंछ के वाकयात को देखते हुए उठाए गए हैं मुनासिब इकदामात, जल्द होंगे खातिर ख्वाह नताइज बरामद।
presented by
Patanjali chyawanprash बेशकीमती जड़ी बूटियों से बना विश्व का सर्वश्रेष्ठ च्यवनप्राश।
नमस्कार, बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Maha Sangram 2024। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। जम्मू कश्मीर में सीट बंटवारे के मुद्दे पर दो सहयोगी दलों यानी कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के बीच शीत युद्ध और तेज हो गया है। जम्मू कश्मीर कांग्रेस ने आज नेशनल कॉन्फ्रेंस के वरिष्ठ नेता और सांसद हसनैन मसूदी के उस बयान पर कड़ी आपत्ति जताई जिसमें उन्होंने कांग्रेस को अहंकारी बताकर निशाना साधा है। उधर जम्मू कश्मीर कांग्रेस के वरिष्ठ उपाध्यक्ष रविंदर शर्मा ने कहा कि उनकी पार्टी के कार्यकर्ता चाहते हैं कि कांग्रेस अनंतनाग लोकसभा सीट से अपना उम्मीदवार उतारे। तो वहीं सूत्रों का कहना है कि न केवल कांग्रेस बल्कि पीडीपी भी अनंतनाग से अपना उम्मीदवार खड़ा करने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है। अब ऐसे में जम्मू कश्मीर में लोकसभा चुनाव के लिए सीट शेयरिंग को लेकर इंडिया गठबंधन में कलह तेज होती दिखाई दे रही है, जिस पर BJP ने जम्मू कश्मीर में विपक्षी दलों पर तंज कसना भी शुरू कर दिया है।
पूरी करना।
क्या कांग्रेस निभा रही है? मुझे लगता है कांग्रेस से कहीं ना कहीं कोताही हो रही है। कांग्रेस वो इम्पोर्टेंस, वो अहमियत नहीं दे रही है जो हमारे रीजनल पार्टीज़ हैं जो उनको देनी चाहिए। देखिए, वक्त से पहले ही उन, उनको किसी एक तरीके का अहंकार जैसा आ गया।
कोई हठधर्मी नहीं है। कांग्रेस पार्टी एक बहुत राष्ट्रीय पार्टियां दो ही हैं भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले में। साउथ देखो, नॉर्थ देखो, ईस्ट देखो, जनता का लोग कांग्रेस के साथ भी हैं। 12 करोड़ वोट 2019 में भी कांग्रेस ने लिया था, जब बहुत बड़ी जो है वो BJP ने जो है नेशनलिज्म और बाकी बातें की थी। इसलिए सब पार्टीज़ को हकीकत में मबनी होकर के जो है वो गठबंधन करना चाहिए। अगर वो जनता के सगे हैं, अगर उनको जनता का इंटरेस्ट है, अगर उनको अपना इंटरेस्ट है, अपने पद का इंटरेस्ट है, वो कोई भी किसी के साथ जा सकता है।
तो जम्मू कश्मीर में भी अब चुनावी सरगर्मियां एक तरह से तेज हो गई हैं, लेकिन इंडिया ब्लॉक का क्या होगा, क्योंकि बिहार में नीतीश कुमार जो इंडिया गठबंधन को लेकर एक तरह से खड़े हुए थे, वही अब BJP के पाले में चले गए हैं। BJP से उन्होंने एक तरह से अलायंस कर लिया है। ऐसे में अब सवाल जम्मू कश्मीर में भी उठ रहा है कि क्या जो इंडिया ब्लॉक है वो मजबूती से उसमें अलायंस हो पाएगा, सीट शेयरिंग क्या उसमें हो पाएंगी? इसी पर हम चर्चा करेंगे। बहुत खास मेहमान मेरे साथ जुड़ रहे हैं, बहुत जल्दी अपने मेहमानों का आपसे इंट्रोडक्शन करा देता हूं। मेरे साथ एडवोकेट मुजफ्फर इकबाल खान साहब हैं, सीनियर लीडर हैं, जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। डॉक्टर जहांज़ेब सिरवाल हैं, स्पोक्स पर्सन हैं जम्मू कश्मीर कांग्रेस के, वो भी इस चर्चा में हमारे साथ जुड़े हुए हैं और कुछ देर में BJP स्पोक्स पर्सन भी इस चर्चा में जुड़ेंगे। मैं सबसे पहले जहांज़ेब जी आपके पास आना चाहूंगा, क्योंकि इंडिया गठबंधन अभी चुनाव एक तरह से पूरी तरह से अभी डेट नहीं आई है लोकसभा चुनाव की, लेकिन उससे पहले आप देखिए कि बिहार में क्या हुआ या आम आदमी पार्टी ने पंजाब में कहा और वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी ने एक तरह से साफ कर दिया कि वो अकेले दम पे चुनाव लड़ेगी। किस तरह से देखा जाए, क्योंकि जम्मू कश्मीर में सिर्फ कांग्रेस या नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी तीन बड़ी पार्टियां जो इंडिया ब्लॉक का हिस्सा है, इसके अलावा और भी कई छोटे मोटे गठबंधन है, लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि अब जो कुछ बिहार में हुआ, जो वेस्ट बंगाल में हुआ, क्या उसी तरह से जम्मू कश्मीर में होगा या जम्मू कश्मीर में इंडिया ब्लॉक में मजबूती नजर आ रही है? किस तरह से सीटों का बंटवारा होगा या आने वाले दिनों में क्या कुछ रणनीति होगी आप लोगों की?
जी, अबू हुरैरा जी, जैसे आपने कहा कि जो बिहार में हुआ, जो बंगाल में हुआ या बाकी कुछ राज्यों में अलग अलग नेताओं के व्यक्तित्व बयान की आप बात कर रहे हैं, जो उन्होंने पर्सनल कैपेसिटी में अलग अलग जगह पे दिए हैं, जिसके लिए इससे पहले भी हमारी पार्टी की नेशनल लीडरशिप ने स्टेटमेंट्स दे के प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कुछ बातों को क्लियर किया।
जी हम्म जी।
रहा सवाल नीतीश कुमार जी पर लेकर जो आपने सवाल किया, तो नीतीश कुमार जी का ये दोगलापन जो है ये बिहार की जनता या देश की जनता कोई पहली बार नहीं देख रही है और उनको अपने इस दोगलेपन का खामियाजा आने वाले चुनाव में बिहार की जनता बता देगी।
हम्म। हम्म।
रहा सवाल जम्मू कश्मीर की राजनीति का, तो जम्मू कश्मीर में इंडिया ब्लॉक जो है अभी तक पूरी मजबूती के साथ भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला करने के लिए तैयार है।
पहली नीतीश कुमार नीतीश कुमार का यह कदम पहली बार नहीं है और आप लोग धोखा खाएं ये भी पहली बार नहीं है।
नहीं देखिए, मैं देखिए ये ये हमारे लिए कोई अचंभे वाली बात नहीं है।
हम्म।
जैसे नीतीश कुमार जी ने जब इंडिया ब्लॉक ज्वाइन किया था तो उस समय पर गृह मंत्री जी ने रैली को संबोधित करते हुए कहा था कि ऐसे नेताओं के लिए भाजपा के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो गए हैं।
हम्म।
तो कल अचानक से अली बाबा की गुफा के दरवाजे कैसे खुल गए?
हम्म।
कल अचानक से भारतीय जनता पार्टी ने उनको स्वागत करने में तो सेकंडों का समय नहीं दिया।
जी।
नड्डा जी अपना सारा कामकाज छोड़ के with in minutes chopper flight लेकर पटना पहुंच गए।
हम्म।
तो इस तरह की चीजें जो है ये राजनीति में चलती रहती हैं।
जी जी। चलिए, मैं मैं जाजेब जी जाजेब जी ठीक है, मैं अब पटना या वेस्ट बंगाल या उसकी बात नहीं करूंगा, आपके कश्मीर ही में आ रहा हूं।
पर हाँ, जैसा हम पहले भी कहते आए हैं जी।
उससे पहले मैं आपसे सवाल लूं, मेरे साथ अजय भारती साहब एक्स एमएलसी BJP के, जम्मू कश्मीर BJP के स्पोक्स पर्सन है, वो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
जी।
अजय भारती जी, आपको भी बहुत स्वागत है। मैं जाजेब जी ठीक अब जम्मू कश्मीर ही पर आ रहा हूं। जैसे ही नीतीश कुमार ने इधर एक तरह से पाला बदला, उधर नेशनल कॉन्फ्रेंस के एमपी हसनैन मसूदी साहब ने कहा कि ये कांग्रेस की सुस्ती की वजह से और कांग्रेस की जो रणनीति उसकी वजह से ये खामियाजा भुगतना पड़ा है।
जी देखिए, मैंने पहले ही कहा कि हसनैन मसूदी साहब ने एक व्यक्तित्व बयान दिया है, अपनी पर्सनल कैपेसिटी में एक बयान दिया है।
हम्म।
इस बयान का कहीं पर भी इंडिया अलायंस को लेकर अभी तक नेशनल कॉन्फ्रेंस का कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया है कि हम इसमें बहुत ज्यादा हवा बनाएं, बहुत ज्यादा कोई खबर बनाएं।
हम्म।
और दूसरी बात जो हमारे चीफ स्पोक्स पर्सन साहब ने आज क्लियर कट बात कही है कि जिस लोकसभा की आप बात कर रहे हैं तो उस लोकसभा में अगर हकीकी राजनीतिक बात भी देखी जाए, जमीन देखी जाए, तो कांग्रेस ने उस दोनों इलाकों में चार लाख से ज्यादा वोट पिछले लोकसभा चुनाव में लिया है।
हम्म। इस वजह से कांग्रेस को सीट भी चाहिए।
तो कांग्रेस अपनी जगह पे पूरी मजबूत है।
जी जी।
नहीं, मैंने कहा कि देखिए ये फैसले जो है ये पार्टी आला कमान के फैसले हैं, ये इंडिया ब्लॉक की सारी लीडरशिप बैठ के ये फैसले करेगी और यकीनन जो भी फैसला करेगी वो जम्मू कश्मीर के लोगों के हित का फैसला होगा।
हम्म। हम्म। चलिए ठीक है, मैं एडवोकेट मुजफ्फर इकबाल खान साहब, क्योंकि क्योंकि हसनैन हसनैन मसूदी साहब का जो बयान था, मुजफ्फर इकबाल खान साहब, उन्होंने कहा कि कांग्रेस जो इलाकाई पार्टियां उनको नजरअंदाज करती है, इलाकाई पार्टियां क्या चाहती हैं कांग्रेस उस पर एक तरह से भरोसा नहीं करती है।
कांग्रेस पार्टी भारतीय जनता पार्टी और उनके एलाइज की तरह स्वार्थ की राजनीति नहीं करती है।
देखें, हसनैन मसूदी साहब ने जिस बैकग्राउंड में ये कहा है, इन the backdrop के भाई नीतीश कुमार अलायंस से एग्जिट हो रहे थे और वो सबको बड़ा फील हुआ।
जी जी। ji जी जी।
हालांकि जिस तरह हमारे कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन साहब ने कहा है कि नीतीश जी का रवैया जो है वो कभी भी, कभी पिछले आप अगर तारीख उठा के देखेंगे पास्ट में, वो कभी भी एक स्टैंड पे मुकम्मल नहीं रहे।
हम्म। हम्म।
जब उनको BJP ने गिराने की कोशिश की और उन्होंने एकदम टर्न लेके लालू जी के साथ गवर्नमेंट बनाई थी, तो तब उन्होंने कहा था जान दे सकता हूं लेकिन अब BJP के साथ नहीं जा सकता।
हम्म। हाँ।
और उसी तरह BJP ने भी ये कहा था।
असल असल सियासत तो नीतीश कुमार ही कर रहे हैं, मुजफ्फर इकबाल खान असल असल सियासत तो वही कर रहे हैं।
हाँ, अगर इसी को सियासत, अगर इसी को सियासत कहते हैं तो वाकया ही we deserve these type of leaders.
जी,
फिर लोग भी इनके साथ बहुत अच्छा कर रहे हैं।
हाँ,
अगर अगर सियासत इसी का नाम है, बेईमानी का नाम है, अगर
नहीं तो सामने वाला तो बार बार धोखा खा रहा है, चाहे आरजेडी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे इंडिया ब्लॉक हो, सब तो धोखा खा रहे हैं बार बार, वो कहां सियासत कर रहे हैं?
ये ये बात सही है कि धोखा खाने वाला अगर मकारी पे बिलीव नहीं करता, झूठ पे नहीं करता, असूलों की सियासत पे बिलीव करता है, तो वो धोखा खाएगा ही।
जी हम्म।
वो तो धोखा देने वाले को आप बुरा कह सकते हैं, धोखा खाने वाले को हम बुरा नहीं कह सकते, क्योंकि धोखा खाने वाला जो है अगर वो खुद किसी को धोखा नहीं देता है तो वो धोखा खाता है।
हम्म। हम्म।
तो हम खुद देने के लिए कभी भी तैयार नहीं है, हम धोखा खाने के लिए तैयार हैं, हम धोखा कर नहीं सकते।
जी।
और ये लोगों के साथ धोखा है। अब किस मुंह से उन लोगों को जाकर ये बताओगे कि कल तक मैं उसी BJP के खिलाफ था, मैं उनकी आइडियोलॉजी के खिलाफ था, मैंने अलायंस बनाने में इसमें कोई शक नहीं, he was one of the pioneer member.
हम्म। hmm. नहीं, नीतीश Kumar तो इसमें माहिर है, नीतीश कुमार तो इसमें माहिर है, वो फिर लोगों के बीच में जाएंगे।
हाँ, तो रहा सवाल मसूदी साहब का, रहा सवाल जो मसूदी साहब का क्लेम है, इसमें देखें कांग्रेस आज तक, आज ठीक है कांग्रेस एक आ, मतलब उतनी बड़ी पार्टी नहीं रही है, लेकिन कांग्रेस एक पैन इंडिया पार्टी है।
जी जी
और अगर कांग्रेस ने लोगों को इन मुश्किलात से निकालना है जिस जिन मुश्किलात में पूरे मुल्क के लोग इस वक्त हैं, और अगर इस आइन को बचाना है, यहाँ की पॉलिटी को बचाना है, यहाँ के सेकुलरिज्म को बचाना है, तो उनको थोड़ी सी फराख दिली दिखानी पड़ेगी, रीजनल पार्टीज को अकोमोडेट करना पड़ेगा और एक ब्रॉडर अलायंस।
जी। हम्म। तो यही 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 बात तो मैं कह रहा था कि हसनैन मसूदी जी ने यही फराखदिली की बात कही ना, कांग्रेस में फराखदिली नहीं है।
जी।
कांग्रेस का दिल बड़ा नहीं है।
देखिए, अगर दिल बड़ा नहीं है तो बड़ा करना पड़ेगा। जिन मुश्किलात में आज यहाँ की आवाम है पूरे मुल्क की और बिलखुसूस जम्मू कश्मीर की, देखो जम्मू कश्मीर की तो शक्ल ही बदल दी इन्होंने।
हम्म
अरे भाई, जम्मू कश्मीर रियासत नहीं छोड़ी, जम्मू कश्मीर की एम्प्लॉयमेंट नहीं लोगों के लिए छोड़ी, जमीनें नहीं छोड़ी, बचा क्या?
हम्म हम्म
आपकी असेंबली एक म्युनिसिपैलिटी बना के छोड़ दी और उसमें भी इलेक्शन नहीं पिछले पांच साल से करवाए।
हम्म हम्म
तो जम्मू कश्मीर के लोगों को भी बचाना है और इस मुल्क को अगर बचाना है, मैं बताऊं इस मुल्क के लिए एक बहुत बड़ी मुश्किलात हैं।
हम्म
आइन को किस तरह से आप बचा सकते हैं, वो सेकुलरिज्म जिस पर आइन बुनियाद करता है।
हम्म। तो सामने सामने वाले को आप क्यों कोस रहे हैं? आप में ही मजबूती नहीं थी, इंडिया ब्लॉक में ही मजबूती नहीं है।
हम कोस नहीं रहे हैं, हम हम कोस नहीं रहे हैं।
पहले पहले आप अपने खेमे को पहले अपने खेमे को मजबूत कीजिए, उसके बाद सामने वाले को कोसे।
आज
सामने वाला तो पॉलिटिक्स कर रहा है। मैं अजय अजय भारती जी आपके पास आ रहा हूं।
आज भारती साहब बहुत खुश दिख रहे हैं, आज आज भारती साहब बहुत खुश दिख रहे हैं, हम भी उनकी खुशी में शरीक हो जाएंगे।
जी जी <laughs> जी
लेकिन अभी 2024 बहुत दूर है, तब तक बहुत कुछ होने वाला है।
जी
There are many sweets between tongue and lips.
Ajay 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 Bharti ji जवाब दे रहे हैं।
कोई सबसे पहले मेरी गुड विशेस दोनों मेरे जो को पैनलिस्ट हैं और आपके दर्शकों को भी नमस्ते, आदाब। देखिए, अगर अबू हुरैरा साहब आप बिटवीन the lines इन दोनों स्पोक्स पर्सन्स की भी बात को थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो ये भी वही कह रहे हैं कि जो
हसनैन मसूदी साहब ने कहा कि जो बेसिक डिफिकल्ट क्वेश्चन है उनको आप कॉन्फ्रंट नहीं कर रहे, उनको आप एक्सेप्ट नहीं करते हैं।
बिल्कुल
आप दूसरे को कह रहे हैं कि आप फराक दिली दिखाओ, खुद आप करते नहीं हैं।
हम्म
आपको अलायंस चलाना नहीं आता, फिर आप दोष देते हैं किसी को भी। आप अभी आज आपके लिए नीतीश कुमार ये हो गए, विलन हो गए। ममता बनर्जी के बारे में क्या ख्याल है? आप आम आदमी पार्टी मान के बारे में क्या है? अखिलेश यादव के बारे में क्या है? बेसिक चीज है कि ये जो इंडी डॉटेड डॉटेड अलायंस जो बना था, ये बना ही था गलत तरीके से, क्योंकि एक वो अब वो लागू एग्जैक्टली वैसा नहीं, लेकिन कि चोर चोर मसेरे भाई इकट्ठे आकर करें कमाई, ऐसा वो एक तरीका था। लेकिन प्रश्न सिंपल ये है कि अगर आपको अलायंस चलाना होता है तब पर्सनल ईगोज को साइड पर रखना होता है, तब जो लार्जर काज आप कह रहे हैं।
हम्म
रही बात जो हमारे नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेरे दोस्त ने कहा, कॉन्स्टिट्यूशन में सेकुलरिज्म आपने 76 में जोड़ा था जब इमरजेंसी थे, अपोजिशन के लीडर लीडर सारे जेल में थे, ये देश तब तक भी सेकुलर ही था। ये उन्नीस सौ सैंतालीस के जो पार्टीशन की ये थी, जो मजहब के बुनियाद पर हुआ, तब भी ये सेकुलर ही रहा।
हम्म
ये इसका इन यहाँ की मिट्टी की तासीर वैसी है, ये हमारा सिविलाइजेशनल एथॉस वैसा है, इसलिए इसलिए उसको पर
हम्म डॉक्टर डॉक्टर जाजिब डॉक्टर जाजिब देखिए अलायंस कैसे चलाना है, यहां पर अजय भारती जी बता रहे हैं कि अलायंस चलाया कैसे जाता है, अलायंस में मजबूती कैसे होती है, बात कैसे बनती है।
हाँ, क्योंकि आपको ईगो साइड पर रखना होता है, जो ईगो साइड पर रखना होता है। हमारे चाहे अटल जी हो, चाहे नरेंद्र मोदी जी हो, या जो हमारे नेशनल प्रेसिडेंट हो, कैसे कैसे बनाया बनाया जाता है, कैसे बताया जाता है, तो और उनको आप अपना पर्सनल
जाजिब जी जवाब दीजिए। देखिए ये बता रहे हैं, अजय भारती जी बता रहे हैं कि अलायंस चलाया कैसे जाता है।
मैंने कहा कि इनसे पूछिए, जब जब नीतीश जी इनसे अलग हो गए थे तो इनकी अलायंस वाली स्किल्स कहां गई थी?
ईगो सामने रखेंगे तो कैसे होगा। और फिर अभी भी आप ये देखिए दोनों, अभी अनंतनाग
जब पीडीपी के साथ अलायंस किया था और पीडीपी के साथ गठबंधन तोड़ा था, तब इनकी अलायंस चलाने की स्किल कहां गई थी?
देखिए, हमने उनको बिल्कुल क्लियरली क्लियरली आंसर, बेसिक इशू था पब्लिक पंचायत पंचायत इलेक्शन करना बेसिक इशू था, नहीं किया तो इसकी वजह से निकल आए।
इन्होंने एक समय पर नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ अलायंस किया और फिर उसके बाद छोड़ दिया, तब इनकी अलायंस चलाने की स्किल्स कहां गई थी?
जब वो तैयार नहीं थे चलाने के लिए तो हमने छोड़ दिया, हमने छोड़ दिया।
पंजाब में इनसे अकाली अलग हो गए, इनकी स्किल्स तब कहां गई थी?
यूं ही हम तैयार, वो तैयार नहीं, उन्होंने मना कर दिया पंचायती इलेक्शन करने से, उन्होंने मना कर दिया इलेक्शन करने से, भारतीय जनता पार्टी को मिनट नहीं लगा छोड़ने में।
<laughs> नहीं, पंजाब में अकालियों के साथ क्या हुआ आपका?
बेसिक इश्यूज, बेसिक इश्यू, वही इशू क्या था कि रिजाइन उन्होंने, रिजाइन उन्होंने अकाली दल ने रिजाइन किया था, अब वो दोबारा आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम आएंगे, क्योंकि उनको भी ईगो था।
पं, पंजाब में अकाली आपके साथ नहीं रहे, महारा, महाराष्ट्र में शिवसेना आपको छोड़ के चली गई थी।
उनको देखिए, जब तक जब तक प्रकाश सिंह बादल जी थे, हमारे में से किसी ने उनको ये कहा नहीं, इसलिए इसलिए मैं जब
तो हमें ये ज्ञान ना दें। आप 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 एक राष्ट्रीय पार्टी के प्रवक्ता हैं, आप पर कुछ जिम्मेदारियां हैं, तो आप जिम्मेदारी से बात करिए।
ये जिम्मेदारी से ही कह रहा हूं,
आपको भी पता है कि राजनीति में इस चीज का आने जाने का चलन लगा रहता है।
इसीलिए कह रहा हूं।
आप इस पे हमें साइंस तो ना समझाइए, क्योंकि आपसे भी कोई अलायंस पार्टनर संभले नहीं है।
नहीं, वो अलग चीज है, लेकिन तब आपके बोल, आपके प्रवक्ताओं के बोल तब क्या थे? आप आप तब के बोल क्या थे आपके, वही तो कह रहे हैं ना। उस वक्त आपको तो नीतीश कुमार बहुत अच्छे लग रहे हैं, आज आपको अच्छे नहीं लग रहे हैं, तो इसलिए वो एक अलग चीज है। मैं ये कह रहा हूं कि अलायंस को कैसे चलाना होता है,
नहीं, आप देखिए, आप आपके आपके
चलिए ठीक है,
उसमें रेस्पेक्ट भी
सर्वोच्च नेता ने कहा था कि
मुजफ्फर मुजफ्फर इकबाल
और बेसिक इश्यूज
भाजपा के
साहब कुछ कहना चाह रहे हैं।
पर भी इशू होता है ना।
दरवाजे नीतीश कुमार के लिए हमेशा बंद हो गए हैं।
ठीक है ठीक है, अजय अजय भारती जी बात हो गई, जान साहब जी बात हो गई, मुजफ्फर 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 इकबाल जी बात पूरी कर लीजिए, आप कुछ कहना चाह रहे हैं जी,
मेरे दोस्त अजय भारती साहब ना आज बहुत खुश नजर आ रहे हैं, लेकिन ये खुशी बहुत देर तक रहने वाली नहीं है।
नहीं, मैं तो हमेशा खुश रहता हूं जी, जैसे भी हालत में,
हमारे यहाँ अलायंस को कुछ नहीं होने वाला।
<laughs> चिंता नहीं करता हूं।
हम, हम चाहते हैं आप खुश रहें, लेकिन ये जो आज की खुशी है ये बहुत देर तक चलने वाली नहीं है।
नहीं, तो आप तय कर लीजिए ना सीट,
और नीतीश जी, नीतीश जी अगर हमें छोड़ के वापस आपकी गोद में बैठे हैं तो ये आपकी गोद से फिर छलांग लगा के आएंगे। आप फिक्र मत कीजिए, 2024 का इलेक्शन होने दीजिए, उसके बाद ये फिर हमारे साथ आएंगे, अलायंस के साथ ही आएंगे।
तो फिलहाल तो 24 सामने है ना जी सर, पहले तो 24 सामने है, पहले
फिर उन्हें आप कबूल कर लेंगे
वो,
तो
मुजफ्फर इकबाल खान साहब, फिर
वो, वो,
24 सामने है ना।
आप उन्हें कबूल कर लेंगे, फिर उन्हें आप कबूल कर लेंगे
वो, वो देख लेंगे, लेकिन वो, वो परमा, वो कोई परमानेंट अलायंस उनका इनके साथ भी नहीं है और इनका भी नहीं है।
जी हम्म
मैं ये भी बताऊं आपको, पिछली बार जब वो इनको छोड़कर नहीं आए।
नहीं नहीं, हम जानते हैं, हमें हेलो, हाँ, हम जानते हैं कि उनके क्या, उनका स्वभाव क्या है, इसलिए हम उनको उसी हिसाब से उनका स्वागत भी उसी ढंग से करते हैं जिस ढंग से करना चाहिए।
जी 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 जी
लेकिन अभी यहाँ पर जो गठबंधन में फॉर एग्जांपल अभी अनंतनाग सीट की ही बात है, कांग्रेस के हमारे मित्र कहते हैं कि नहीं उसमें हमारा दावा है, पीडीपी कहती है हमारा दावा है, तो किसका दावा है ये तो तय करना पड़ेगा ना। इस डिफिकल्ट क्वेश्चन को अलायंस में एड्रेस किए बगैर कैसे आगे बढ़ा जा सकता है? तो ये मेरा कहना है कि ये इश्यूज ऐसे होते हैं कि जिसमें अलायंस का जो जो लीड करता है या जो अलायंस को चलाता है उनको इसको एड्रेस करना पड़ता है, इसमें कोई पर्सनल ये नहीं बनता है।
नहीं, अबू हुरैरा साहब, हम दावेदारी कर रहे हैं, हमारे पास कैंडिडेट है, जमीन है, चाहे एनसी है, पीडीपी है, कांग्रेस है।
जी जी
भाजपा अपने कैंडिडेट का नाम बता दे, इनके पास तो कश्मीर में लड़ने के लिए कैंडिडेट्स नहीं है।
चिंता मत करिए, वो आपको नहीं बताना है, वो हमने इलेक्शन कमीशन को बताना है, आपको नहीं बताना है। जब वो नॉमिनेशन फ़ाइल करेंगे, जब जब वो नॉमिनेशन फ़ाइल करेंगे, आज आप मुझे बताइए आपका आज का बारामूला का कैंडिडेट कौन है?
इनको कहिए नाम बता दें आज नेशनल टेलीविजन पे। ये तो पंचायत चुनाव करने से डर गए, म्युनिसिपैलिटी चुनाव करने से डर गए, ये हमें क्या ज्ञान देंगे अलायंस वाले, किस चीज को लेकर लड़ रहे हैं, किसको लेकर नहीं।
आप बता दीजिए आप बारामूला का कैंडिडेट कौन है? नहीं, मुझे बताइए ना बारामूला का
हम्म
लड़ाई भी वो करता है जिसके पास जमीन हो, बात वो करता है जिसके पास कैंडिडेट हो।
कैंडिडेट कौन है, श्रीनगर का कैंडिडेट कौन है आपका? कैंडिडेट तो जब टाइम पर होगा ना उस वक्त आपको बताने की ज़रूरत नहीं है।
इनके पास तो वैली में कैंडिडेट्स ही नहीं है।
अरे मैं कह रहा हूं ना कि वो आप बता दीजिए ना आपका कैंडिडेट कौन है।
आप एक कैंडिडेट का नाम ले लीजिए।
आप अगर यहीं पर डिक्लेयर करना चाहते हैं कर
चलिए ठीक है,
मैं क्या, आप
दीजिए ना।
लेकिन लेकिन डॉक्टर जाजेब
कह रहे हैं कि एनसी
ये ये
डॉक्टर जाजेब अब अब सवाल सवाल ये उठता है कि सीट शेयरिंग का जो मामला है वो बड़ा टेढ़ी खीर जैसा लग रहा है जम्मू कश्मीर में, खासतौर से अनंतनाग राजौरी की जो सीट है, इसके अलावा पांच सीटें हैं, लद्दाख की सीट मिला लीजिए छह सीटें हैं, और वहां पर दावेदार तीन बड़े दावेदार हैं, कांग्रेस, पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस।
दावेदारी कर रही जी
नेशनल कॉन्फ्रेंस 2019 में तीन सीटें जीती हुई है, वो तीन सीटें छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, तो ये बहुत बहुत मुश्किल लग रहा है जाजेब जी।
नहीं, देखिए मैंने देखिए मैंने आपको पहले भी कहा, एक बार फिर स्पष्ट कर दूं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की आला कमान, इंडिया अलायंस का पूरा जितनी लीडरशिप है, ये सब मिलके सीटों को लेकर जो भी फैसला लेंगे वो जम्मू कश्मीर के लोगों के हित में होगा। जो भी कैंडिडेट सामने आएगा वो स्वार्थ को परे रख के उस कैंडिडेट को सामने लाया जाएगा।
हम्म
कोई भी पार्टी इंडिया ब्लॉक, चाहे अगर वो पार्टी अपने पर्सनल स्वार्थ को लेकर सामने आएगी तो मैं अपने नेता राहुल गांधी जी को जानता हूं, मैं अपनी पार्टी को जानता हूं कि हमारी पार्टी कभी भी देश के लोगों के लिए, जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए जहां पर हित की बात होगी, हम अपना स्वार्थ, अपनी हर चीज को कुर्बान करने के लिए तैयार हैं।
हम्म तो बिल्कुल एडवोकेट मुजफ्फर इकबाल खान साहब, मेरी आवाज आ रही है आप तक?
वो तो बंगाल में वही तो बंगाल में कहा था, वहां तो किया नहीं आपने। बंगाल में तो दी थी एक सीट ममता जी ने, तो आपने तो वो एक्सेप्ट किया नहीं।
हम्म
नहीं, बंगाल में अभी भी बातचीत चल रही है।
नहीं नहीं, अजय अजय भारती जी की आवाज आ रही है, वो सवाल किया जी।
अभी बंगाल में आपके लिए कोई सूरत हाल ठीक नहीं है।
हमारे लिए कैसा है, आपके लिए क्या है? आप तो वहां की ग्रैंड ओल्ड पार्टी थी ना, आपके लिए क्या है वो बता दीजिए।
नहीं, मैंने मैंने कहा कि ममता जी अभी भी बातचीत का दौर जारी है, अभी वहां सीट जब तक अनाउंस होगी तब तक बहुत कुछ होना है।
अरे उन्होंने
अभी तो हमारी वहां यात्रा चल रही है, अभी तो भाजपा की नींद भारत जोड़ो न्याय यात्रा ने चुराई हुई है।
जानजेब जानजेब भाई, वो अभी तो वो आपको डिक्टेट कर रहे हैं ना, आपकी नेशनल पार्टी को वो डिक्टेट कर रही है टर्म्स, आपको मानना पड़ता है, आपको मजबूरी में मानना पड़ रहा है।
अभी तो इसके बाद बहुत कुछ होना है।
आप अपने को बड़ा क्लेम कैसे कर रहे हैं? आप भी ध्यान रख लीजिए, इधर उधर देखा करिए, आपका भी पॉलिटिकल जीवन लंबा है, चलना है।
देखिए देखिए अजय जी, अजय जी, हम जहां पर हम नहीं मानते हैं तो आप कहते हैं आपका बड़ा दिल नहीं है, जहां पर हम मानते हैं तो आप कहते हैं आपको डिक्टेट कर रहे हैं।
भाई क्लेम, आपका जो क्लेम है ना, आपका आपका क्लेम और आपके रियलिटी में अंतर बता रहा हूं।
आप इस स्टेट ऑफ कंफ्यूजन से बाहर आ जाइए। आप अपने दिल को ये समझा लीजिए, आप अपने दिल को पहले समझा लीजिए कि कि कांग्रेस सभी को समेटना जानती है, कांग्रेस सबको साथ चलाना जानती है।
आपको उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव क्या कह रहे हैं, ग्यारह सीटें लेकर खुश रहो। आपको पंजाब में कहते हैं कि हमारे यहां आपको कोई सीट मिलने वाली नहीं है। आपको अपनी अपने आप में आम आदमी पार्टी कहते हैं सिर्फ आपकी मदद हमें दिल्ली में चाहिए, पंजाब में आप घुसिए मत। तो ये तो मैं कह रहा हूं कि आप कह रहे हैं कि हम grand old party national party है, तो कहां है आपका वो? मैं उस क्वेश्चन का जवाब दे रहा हूं, बाकी मुझे कोई दिक्कत नहीं है। आप जैसे लड़िए नहीं लड़िए वो आपकी चिंता है, मुझे उसकी कोई दिक्कत नहीं है। भारतीय जनता पार्टी को 2024 में जनादेश लेना है, पहले से इंप्रूव्ड जनादेश आएगा, ये तय है, ये लोगों ने तय किया है, भारत की जनता ने तय किया है।
जहांजेब जी, कैसे कैसे रोकेंगे आप लोग?
देखिए अजय जी,
BJP यहां दावा कर रही कि पहले 2019 के मुकाबले में 24 में ज्यादा सीटें उसकी आएंगी और मजबूत होगी BJP और BJP का अलायंस।
आज मैंने जी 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 लो जी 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 जी
इंडिया ब्लॉक कैसे रोकेगा? आप में अभी तक मजबूती नजर नहीं आ रही है।
जी अबू हुरैरा जी, ये इंडिया ब्लॉक का चुनाव नहीं है, ये इस बार देश के संविधान को बचाने के लिए चुनाव है। ये इस बार बेरोजगारी खत्म करने के लिए चुनाव लड़ा जाएगा।
हम्म
ये इस बार देश से महंगाई को बकाने के लिए चुनाव लड़ा जाएगा।
जैसे गरीबी हटाओ का था इकहत्तर में, जैसे पिछले चुनाव गरीबी हटाओ के लिए था,
ये हाथरस की बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए चुनाव लड़ा जाएगा। ये देर रात में जिस बेटी का शव जलाया गया उसका बदला लिया जाएगा।
नहीं नहीं, जैसे पीछे का गरीबी हटाओ का चुनाव जैसे लड़ा था, गरीबी हटा दी थी ना आप लोगों ने। भारत
चलिए
2024 के
की जनता
नहीं,
चुनाव में अभी
जानती है।
चलिए अभी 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 लोकसभा चुनाव में थोड़ा सा वक्त है, हालांकि BJP ने तैयारियां शुरू कर दी है, लेकिन अब इंडिया ब्लॉक में तस्वीर निकलकर, साफ तस्वीर निकलकर कब सामने आएगी ये देखना बहुत अहम होगा।
समय है, भारतीय जनता पार्टी को पता चल जाएगा। मोदी जी के पंद्रह लाख पंद्रह लाख के जुमले।
क्या जम्मू कश्मीर में जो तस्वीर है वो एक तरह से साफ हो पाएगी? क्या इंडिया ब्लॉक में बात बन पाएगी? क्या सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय हो पाएगा? ये आने वाले दिनों में देखना बहुत दिलचस्प होगा। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए डॉक्टर जाजेब जी, अजय भारती जी और एडवोकेट मुजफ्फर इकबाल खान साहब। और चलिए आज के दूसरे इशू की तरफ बढ़ेंगे। आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए BJP ने राज्यों में चुनाव प्रभारी और सह प्रभारी नियुक्त कर दिए हैं। चार सीटों वाले Himachal Pradesh में श्रीकांत शर्मा को BJP ने लोकसभा चुनाव प्रभारी और संजय टंडन को सह प्रभारी बनाया है। बता दें कि श्रीकांत शर्मा उत्तर प्रदेश के मथुरा विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं और पार्टी के राष्ट्रीय सचिव भी हैं। वहीं संजय टंडन भाजपा के राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य हैं।
और चलिए इसी पर और बात करेंगे। शिमला से हमारे सहयोगी राजेंद्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राजेंद्र, इससे पहले भी हम बात कर रहे थे कि BJP जब चुनाव की बात होती है तो होमवर्क में पीछे नहीं रहती है, तैयारियों में पीछे नहीं रहती है, और अभी लोकसभा चुनाव में ढाई से तीन महीने का वक्त बचा हुआ है, आ, लेकिन एक एक करके अपनी तमाम तैयारियां पूरी एक तरह से कर रही है, स्टेप बाय स्टेप।
आ, बिल्कुल, भाजपा की तरफ से तैयारियां पूरी हैं और अब हाल ही में चुनाव प्रभारी और सह प्रभारी लोकसभा चुनावों की दृष्टि से तैनात किए गए हैं। श्रीकांत शर्मा अब लगातार Himachal Pradesh में लंबे समय से वो चुनावों के समय प्रबंधन करते आए हैं, चाहे वो पिछले विधानसभा चुनावों की बात हो, इवन जब नगर निगम शिमला के चुनाव हुए थे तब भी उनको प्रभारी के तौर पर जिम्मेदारी दी गई थी। उससे पहले जब कई बार विधानसभा चुनावों में वो प्रभारी के रूप में जिम्मेदारी Himachal Pradesh की निभा चुके निभा चुके हैं और बहुत अच्छी तरह से Himachal Pradesh को जानते भी हैं। और उनके साथ सह प्रभारी के रूप में संजय टंडन को लगाया गया है, जो कि नॉर्मली भी Himachal Pradesh भाजपा के सह प्रभारी हैं। अविनाश राय खन्ना प्रभारी हैं और संजय टंडन सह प्रभारी हैं। तो ऐसे में भाजपा की तरफ से जो अपना होमवर्क है वो काफ़ी आगे हम कह सकते हैं, इस दिशा में भाजपा बढ़ चुकी है आगे। अब इंतज़ार है कि कब प्रभारी और सह प्रभारी Himachal Pradesh पहुंचते हैं और फिर अपनी जो रूटीन की मीटिंग है उनको लेना शुरू करते हैं, क्योंकि अभी तक का जो पार्टी हाईकमान की तरफ से टारगेट दिया गया था उसके ऊपर भाजपा आगे बढ़ रही है और उसका आकलन करना, उसका रिव्यू करना, ये मीटिंग्स अब प्रभारी और सह प्रभारी अब शुरू करेंगे, क्योंकि अब संजय टंडन साथ लगते राज्य पंजाब से संबंध रखते हैं, तो ऐसे में उनके यहाँ पहुँचने की संभावना पहले अधिक है।
हम्म
संजय टंडन आएंगे, यहाँ होमवर्क होगी, मीटिंग्स होंगी, उसके बाद फिर प्रदेश प्रभारी जो लोकसभा चुनावों की दृष्टि से लगाए गए हैं श्रीकांत शर्मा, वो Himachal Pradesh पहुंचेंगे और अभी तक की जो एक्सरसाइज है उसका आकलन करेंगे। और बड़ी बात यह है कि आज ही भाजपा विधायक दल की बैठक भी इसको लेकर है, जिसमें लोकसभा चुनावों की दृष्टि से भी काफ़ी अहम चर्चा होने की संभावना है। खासकर अगर हम देखें तो उम्मीदवारों को लेकर भी चर्चा हो सकती है, इसके अलावा जो अगला बजट सत्र है उसको लेकर भी चर्चा हो सकती है। तो होमवर्क लगातार हर दिन भाजपा की तरफ से जारी है। जो बड़े नेता हैं भाजपा के वो अपने संसदीय क्षेत्रों में डटे हुए हैं।
बिल्कुल।
अब जयराम ठाकुर मंडी संसदीय क्षेत्र में, अनुराग ठाकुर हमीरपुर संसदीय क्षेत्र पहुंच रहे हैं।
हम्म
इसके अलावा सुरेश कश्यप शिमला संसदीय क्षेत्र में और कांगड़ा में भी लगातार बड़े नेता विपिन सिंह परमार सहित तमाम बड़े नेताओं के दौरे लगातार जारी है। अब देखना होगा कि जो प्रभारी और सह प्रभारी लगाए हैं वो कब तक Himachal Pradesh पहुंचते हैं और फिर किस तरह से ये जो चुनाव का मोमेंटम भाजपा की तरफ से शुरू किया गया है इसको आगे ले जाते हैं, क्योंकि अभी आने वाले दिनों में कई राष्ट्रीय बैठकें भी भाजपा की होने वाली हैं, प्रदेश स्तर की बड़ी बैठकें होने वाली हैं, तो उनके ऊपर भी नज़र रहेगी, वहाँ से क्या आदेश आते हैं, किस प्रकार से बदलती परिस्थिति और समय के अनुसार भाजपा अपनी रणनीति में परिवर्तन करती है।
जी बिल्कुल बिल्कुल राजेंद्र, जाहिर सी बात है कि BJP ने तैयारियां शुरू कर दी हैं और अब एक तरह से BJP की जो तैयारियां हैं वो रफ्तार भी पकड़ने लगी हैं।
वो।
बहुत बहुत शुक्रिया राजेंद्र हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपडेट करने के लिए। तो चलिए इस बुलेटिन में आज फिलहाल इतना ही। नमस्कार।
वात पित्त कफ।